2024 के चुनाव का भी तो ढंग से आगाज भी नहीं हुआ है, लेकिन जिस तरह से चुनाव के अंदर जो है कुछ भी बोल दिया जाता है, उस तरह की बयानबाजी शुरू हो चुकी है। आज अमित शाह उदयपुर के अंदर थे और उदयपुर राजस्थान के अंदर थे अमित शाह, और उदयपुर में जिस तरह से कन्हैयालाल की हत्या हुई थी और उसको लेकर के जो हंगामा बखेड़ा खड़ा हुआ, उसी को लेकर के आज जो है वो गहलोत की सरकार पर निशाना साधा। लेकिन चलिए, निशाना साधा आपका काम है, ठीक बात है, लेकिन क्या कह गए वो तो सुनिए। अमित शाह ने कहा कन्हैयालाल के हत्यारों को एनआईए ने पकड़ा, गहलोत करते रहे वोट बैंक की पॉलिटिक्स। उदयपुर में बोले अमित शाह। यह बात जो है वो अमित शाह कह गए कि एनआईए ने पकड़ा, जबकि ये कन्हैयालाल के जो हत्यारे थे उनको राजस्थान की पुलिस ने केवल चार घंटे के अंदर अंदर जो वारदात हुई उस वारदात के केवल चार घंटे के अंदर अंदर जो है वो पकड़ लिया था। लेकिन देखिए किस तरह से चीजें हो रही है। एक दूसरा मैं आपको और दिखाऊंगा, यहां पर आज उदयपुर के अंदर ही जब अमित शाह मौजूद थे तो वसुंधरा से हाथ जोड़ते हुए नजर आए। इसके पीछे कहानी क्या है वो मैं आपको आगे बताता हूं, लेकिन पहले जरा इस खबर पर बात करते हैं। एनआईए ने पकड़ा, इस बात को जो है अमित शाह कह रहे हैं और ये कह रहे हैं, वीडियो ये बीजेपी ने ट्वीट किया है, वोट बैंक के लिए गहलोत सरकार कर रही है हिंदुओं पर अत्याचार। एक इन्होंने 300 साल पुराना जो शिव मंदिर तोड़ने की बात थी उसको भी दोहराया, उसका सच भी बताऊंगा। अब देखिए यहां पर अशोक गहलोत जो है सामने आए, प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, वो सामने आए और उन्होंने सामने आकर एक लंबा चौड़ा ट्वीट किया है। क्या किया, क्या कहा है सुनिए। यह उम्मीद की जाती है कि जिम्मेदार पदों पर बैठे आतंकवाद जैसे जिम्मेदार पदों पर बैठे लोग आतंकवाद जैसे गंभीर मुद्दों पर राजनीति नहीं करेंगे, परंतु आज उदयपुर में केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने जो किया वह गैर जिम्मेदाराना कार्य है। श्री अमित शाह जी द्वारा उदयपुर में झूठ बोला गया कि कन्हैयालाल के हत्यारों को, हत्यारे रियाज अत्तारी और गौस मोहम्मद को एनआईए ने पकड़ा, जबकि सत्य यह है कि उन्हें घटना के घटना के महज चार घंटों में, ये देखिए आप, घटना के महज चार घंटों में राजस्थान पुलिस ने पकड़ लिया था। यह दुखद घटना 28 जून 2022 को हुई थी, जबकि एनआईए की इस केस में केस की फाइल 2 जुलाई 2022 को ट्रांसफर हुई। 28 तारीख को घटना होती है और 28 तारीख को घटना होने के बाद 28 जून को एक घटना हुई और उसके बाद में दो, दो जुलाई को चार दिन बाद में जो है, चार दिन बाद में एनआईए के पास में फाइल जाती है, तो एनआईए पकड़ कहां से लेगी, जबकि उनके हत्यारों को पहले ही पकड़ लिया गया था।
श्री अमित शाह जी को संभवतः जानकारी में होगा कि ये दोनों हत्यारे भाजपा के सक्रिय कार्यकर्ता थे। अब जो है वो अशोक गहलोत की सरकार पर जब निशाना साधा तो अशोक गहलोत ने भी पूरे धागे खोल दिए और अशोक गहलोत कह रहे हैं कि ये भाजपा के सक्रिय कार्यकर्ता थे, उन्हें यह जांच करवानी चाहिए थी कि इन दोनों के मददगार कौन भाजपा नेता थे जो इनके लिए पुलिस थानों में फोन करते थे। एक ओपन एंड शट केस में चार्जशीट फाइल होने में इतना अधिक समय क्यों लग गया और इन्हें अब तक सजा क्यों नहीं हुई है। अशोक गहलोत कह रहे हैं, यहां पर अमित शाह साहब कह रहे थे कि आपने जो है वो नहीं पकड़ा, एनआईए ने पकड़ा। गहलोत साहब सामने आ गए, पूरा कच्चा चिट्ठा रख दिया कि ये घटना के चार घंटे में राजस्थान पुलिस ने पकड़ लिया था। 28 तारीख को घटना हुई और 2 तारीख को जो है वो एनआईए के पास केस गया। वो बताइए वो नेता कौन है जो बीजेपी के नेता जो थाने के अंदर फोन करते थे इनको जो है वो इनके लिए, और अभी तक चार्जशीट जो है इसमें क्यों नहीं आई है, चार्जशीट फाइल क्यों नहीं हो पाई है इस केस के अंदर। इतना सामान्य सा केस जो है सीधे तौर पर दिख रहा था कि दो लोगों ने आकर के कन्हैयालाल एक जो दर्जी था उसके वहां पर आकर के उसको जो है मार दिया था, गर्दन से जो है काट करके, तो उसमें अभी तक चार्जशीट क्यों नहीं आई। अब देखिए आगे जो है ये ईटीवी ने लिखा है कि गहलोत का पलटवार का भाजपा कार्यकर्ता है इसलिए अमित शाह ने झूठ बोला। और ये उस वक्त की कुछ फोटो मैं आपको दिखाता हूं। ये भाजपा के नेता देखिए आप, कटारिया के साथ में फोटो है, बीजेपी के नेता है और बीजेपी के नेता के साथ में ये, ये आप जानते होंगे कन्हैयालाल मिश्र जो कि दर्जी थे और उनको ये नाप लेने के बहाने सर, शर्ट वगैरह सिलवाने के बहाने आए थे और फिर अचानक से जो है वो चाकू से उसका गर्दन वो कर दिया था। अब ये दोनों, ये देखिए आप, ये व्यक्ति ये रहा और ये व्यक्ति ये रहा, ये देखिए क्या कहेंगे इसको अमित शाह जरा बोलेंगे इस पर। ये उदयपुर जिला लिखा हुआ देखिए जरा, और ये गुलाबचंद कटारिया के साथ में यहां पर फोटो है, ये यहां पर जो है वो एक और नेता है उनके साथ में यहां पर फोटो है। तो ये खुले तौर पर जो है इतनी फोटो निकल करके सामने आई थी, तब ये खबर जो है बड़ी सुर्खियों में चली थी, आपको याद होगी। अब मैं आपको खबर दिखाता हूं उस वक्त में जो खबर छपी थी। ये खबर एशियानेट की खबर है और 6 जुलाई 2022 की खबर है। कन्हैया की हत्यारों को 4 घंटे में पकड़ने वाली उदयपुर पुलिस ने कर दिया एक और धमाका, जाने पूरा मामला। तो किस तरह से जो है वो हर कहीं पर छपा हुआ आपको मिल जाएगा, कैसे छपा था, क्या छपा था, क्या क्या है, गूगल का जमाना है, उस वक्त की खबरें निकालिए, अपने आप पता चल जाएगा। 4 घंटे के अंदर जिसको, जिन दोनों अपराधियों को राजस्थान की पुलिस ने पकड़ लिया, उनके बारे में अमित शाह मंच से जो है खुले तौर पर कह देते हैं कि एनआईए ने पकड़ा।
जबकि एनआईए की एंट्री चार दिन बाद में हुई। बताइए किस तरह से चीजें हो रही हैं। और ये तो अभी 2024 के चुनाव की शुरुआत नहीं हुई है। 2024 का चुनाव जब आएगा, जब एकदम से माहौल गर्म होता है, उस गर्म माहौल के अंदर जो है वो गर्म एकदम तवा होगा, एकदम गर्म तवा होगा, तो उस तवे के ऊपर जो है फटाफट रोटियाँ डाली जाएँगी और फटाफट रोटियाँ उतारी जाएँगी। और कौन देखेगा उस वक्त में उस एकदम ऐसे माहौल के अंदर कि किसने क्या बोल दिया और किसने क्या नहीं बोला। उस वक्त में अमित शाह की इधर रैली होगी, नरेंद्र मोदी की उधर रैली होगी, नड्डा साहब की इधर रैली होगी, राहुल की उधर रैली होगी, प्रियंका की वहाँ रैली होगी। तो कौन क्या बोल रहा है, कौन कितना फैक्ट चेक करेगा, सोचिए जरा इस बात को। लेकिन ये सोच लीजिए, अगर ये आगाज ऐसा हो रहा है तो अंजाम कैसा होगा। अब है इसके आगे जो है वो देखिए, एक चीज और दिखाता हूँ मैं आपको, जो अमित शाह साहब कह रहे हैं कि गहलोत की पुलिस ने काम नहीं किया या गहलोत ने काम नहीं किया। पहले लंगड़ा करके, फिर झूल करके और अब प्लास्टर हर पेशी पर कन्हैयालाल हत्यारों की बिगड़ी दिख रही है चाल। इतनी इन लोगों की खातिरदारी की गई थी, कन्हैयालाल के हत्यारे जो थे, इनकी खातिरदारी ऐसी की गई थी कि इनको जो है वो उठा उठा करके जो है पेशी के लिए ले जाया जाता था। इनकी चलने की हालत नहीं बची थी कि अपने कदम पर चल करके ये बस के अंदर बैठ जाएँ। ये प्लास्टर व्लास्टर देख रहे हैं आप, इनकी इतनी सकाई की थी। और ये राजस्थान पुलिस के जवान आपको दिख रहे हैं, ये दोनों कंधे पर ले जा ले जा करके इनको जो है वो बस में डालते थे। तो ये उस वक्त के ट्वीट हैं। आज कांग्रेस ने कहा है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आतंकवाद जैसे गंभीर मुद्दे पर भी सरेआम राजनीति करने और झूठ बोलने से नहीं चूके। यह बीजेपी नेताओं की मानसिकता दिखाता है जिन्होंने अपने सियासी फायदे को हमेशा ही देश हित से ऊपर रखा है। अमित शाह जी, आप अपनी जिम्मेदारी निभाने में तो पूरी तरह से नाकाम रहे हैं, कम से कम पद की तो गरिमा रख लेते। तो अब वार पलटवार जो है दोनों तरफ से होगा, आपको मालूम है। लेकिन बीजेपी बोलेगी क्या, क्योंकि अमित शाह ने ऐसी बात बोल दी है, अब बीजेपी इस पर बोलेगी क्या, यह भी बड़ा दिलचस्प है। बीजेपी ने यह तो कह दिया कि हमारे नेता नहीं थे। आज जो है उनके नेता जो सामने आए, उन्होंने फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह या जो है वो प्रेस ब्रीफिंग की या मीडिया बाइट दी, तो उसमें कहा, एक मीडिया बाइट में सुन रहा था एक बीजेपी के नेता की, वो कह रहे हैं कि हमारे नेता नहीं थे ये, हमारे कार्यकर्ता नहीं थे, ये जो कन्हैया लाल के जो हत्यारे थे वो हमारे कार्यकर्ता नहीं थे। इस बात को तो नकार गए, लेकिन एनआईए वाली बात पर जो है वो उछल करके आगे जाकर के फिर जो है वो गहलोत की सरकार को अपनी राजनीति के तहत घेरने का काम कर रहे हैं। जबकि एक सीधा सीधा जो है ये बयान अमित शाह का जो है वो एक तरह से ब्लंडर की तरह से दिखाई देता है। अब आइए अमित शाह के दूसरी बात पर। अमित शाह ने आज उदयपुर में क्या कहा? अमित शाह ने उदयपुर के अंदर कहा कि 300 साल पुराना अलवर के अंदर मंदिर तोड़ दिया गया।
गहलोत की सरकार पर निशाना साधते हुए। जबकि वो मंदिर जो तोड़ा गया, उस मंदिर को अलवर के अंदर जब तोड़ा गया, सरकार तो गहलोत की थी, लेकिन जो नगर निगम है वहाँ पर नगर निगम बीजेपी का था। जैसे दिल्ली के अंदर आप देख लीजिए, दिल्ली के अंदर ये होता था, सरकार जो है वो अरविंद केजरीवाल की, लेकिन नगर निगम जो है वो बीजेपी का था। अब नगर निगम भी जो है वो अरविंद केजरीवाल का हो गया। तो उस तरह से था ये। और वो जो मंदिर तोड़ा गया वो नगर निगम वाल की तहत से तोड़ा गया था। अब मैं उस वक्त की खबर दिखाता हूं आपको। कांग्रेस के विधायक जौहरीलाल मीणा का कहना है कि यहां की नगर पालिका में बीजेपी बोर्ड में है, बीजेपी बोर्ड ने ही मंदिर हटाने की स्वीकृति दी थी। बोर्ड के अध्यक्ष का कहना है कि यह कार्रवाई प्रशासन स्तर पर हुई है। प्रशासन का कहना है कि नगर पालिका बोर्ड स्तर पर प्रस्ताव पारित हुआ था, उसके बाद अतिक्रमण हटा। Part BJP party, Congress party, Alwar नगर पालिका बोर्ड और प्रशासन, इनमें से कोई अपनी गलती नहीं मान रहा, सभी एक दूसरे पर दोष मढ़ रहे हैं, राजनीति कर रहे हैं। बीजेपी सांसद ने कहा कि गलती हो गई। इस घटना के बाद राज्यसभा सांसद और बीजेपी नेता किरोड़ीलाल मीणा ने कहा कि बीजेपी बोर्ड से एक बड़ी गलती हुई है, इसे तोड़ा नहीं जाना चाहिए था। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया ने कहा 300 साल पुराना मंदिर अतिक्रमण कैसे हो सकता है, इसकी जांच होगी, बीजेपी की टीम जांच करके रिपोर्ट देगी। कांग्रेस ने कहा था कि सिफारिश तो बीजेपी ने की थी। बीजेपी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह ने कहा कि साल 2018 में बीजेपी मंडल अध्यक्ष ने कलेक्टर को चिट्ठी लिख करके कहा था कि यहां से अतिक्रमण हटाने के लिए सिफारिश की थी और अलवर के राजगढ़ में बीजेपी का बोर्ड है, बोर्ड की बैठक में अतिक्रमण हटाने का प्रस्ताव पारित हुआ। ये कांग्रेस की सरकार जो है वो कह रही थी। तो कमाल की बात देखिए आप, बीजेपी का बोर्ड, बीजेपी के बोर्ड ने सिफारिश की अतिक्रमण साफ करवाया जाए, बीजेपी के बोर्ड में प्रस्ताव पास हुआ, बीजेपी के बोर्ड ने जो है वो हटाया और फिर उसको लेकर के यहां पर बीजेपी के सांसद खुद इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि गलती हो गई। लेकिन अमित शाह साहब आज जो है वो कह रहे हैं कि नहीं साहब, ये गलती नहीं हुई। अब आइए, पहली जो खबर मैं आपको दिखा रहा था कि वसुंधरा से जो है वो हाथ जोड़ रहे हैं अमित शाह। एक तरफ तो अमित शाह का जो है वो आज ये जलवा देखने को मिला, अमित शाह जो है वो बैठे बैठे जो है वो एनआईए को बता गए कि एनआईए ने जो है वो पकड़ा इन लोगों को। यहां पर लेकिन कुछ और खेल हो गया। वसुंधरा के सामने क्यों आखिरकार अमित शाह हाथ जोड़ करके बैठे, हाथ जोड़ करके दिखे, इस बात को समझिए। ये वीडियो दिखाता हूं, फिर समझने की कोशिश कीजिए।
संबोधित करें। स्वागत है भाई, स्वागत है, स्वागत है भाई, स्वागत है।
माननीय गृह मंत्री जी अपनी बात कहें, इससे पहले हमारी को संबोधित करें।
ये हाथ जोड़ रहे हैं। अब देखिए, मैं आपको खेल बताता हूँ, ये खेल क्या था दरअसल।
स्वागत है भाई, स्वागत है।
ये देखिए, अमित शाह यहाँ पर बैठे हैं, वसुंधरा राजे जो कि सीएम रही राजस्थान की बीजेपी की, वो बैठी है। अब मंच से जो है वो ऐलान हो गया और मंच से कहा गया, स्वागत है भाई, स्वागत है, गृह मंत्री जी का स्वागत है। गृह मंत्री ने कहा, यहाँ से जो है, ये देखिए वहाँ से ऐलान हो रहा है। गृह मंत्री ने सुना कि आप पहले बोलिए और फिर इन्होंने कहा कि ये साइड में से अपने बगल में जो नेता बैठे थे इनको कहा कि इनको जाकर के रोकिए। ये उठ करके कहते हैं कि उनका नाम लो, वसुंधरा जी का नाम लो, और फिर वसुंधरा जी का नाम जो है लिया जाता है और अमित शाह कहते हैं बुरा मत मानना, देखिए हाथ जोड़ रहे हैं। अपनी जो है पार्टी के अंदर इस तरह की पॉलिटिक्स हो रही है कि हाथ जोड़ करके अपने ही नेताओं को जो है वो अमित शाह साहब गलती मानते हैं, जबकि दूसरी पार्टी के लिए कहां से चीजें उठा करके कहां रख दी जाए कुछ अता पता नहीं है। वसुंधरा की वैसे अमित शाह साहब और नरेंद्र मोदी से कितनी जो है वो बनती है या कितनी नहीं बनती है या कितने का आंकड़ा है, ये राजस्थान के लोग बखूबी जानते हैं और दिल्ली के गलियारों में जो राजनीतिक पकड़ जो रखते हैं वो भी इस बात को जानते हैं कि वसुंधरा ही किस तरह से जो है वो वसुंधरा का ही कद रहा है कि वो मोदी अमित शाह के जो फैसले हैं उनको भी दरकिनार कर देती है। और इस शायद यही एक वजह रही कि आज अमित शाह को भी जो है उदयपुर के अंदर इसी बैठक में जो है वो कहना पड़ा, नमस्ते, गलती आप पहले बोलिए। तो खैर इंतजार कीजिए 2024 का चुनाव क्या-क्या आपको दिखाएगा, क्योंकि चुनाव नहीं है, एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा महासंग्राम की तरह से जो है वो दोनों पार्टियों के बीच में होगा। पूरा विपक्ष हो रहा है एकजुट, तो उसका भी एक प्रभाव रहेगा। तो बहरहाल शेयर करिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए। और आप क्या सोचते हैं माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी के बयान को लेकर के आप क्या सोचते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।